कई बार बीस और तीस या चालीस परसेंट अगर किडनी डैमेज होती है तो उसके सिम्टम्स का पता ही नहीं चलता, पेशेंट को कुछ फील ही नहीं होता कि मेरी किडनी ख़राब है। लेकिन मैक्सिमम ज़्यादातर पेशेंट्स में वीकनेस फील होती है, उनको जो उनकी स्किन है वो ईची स्किन हो जाती है और उनके कई बार वोमिट फील होती है। सुबह उठते हैं तो उनको ऐसे लगता है कि मुझे वोमिट आएगा, एपेटाइट कम हो जाता है और उसका जो डाइजेशन है वो डाइजेस्टिव सिस्टम जो है उसमें फ़र्क पड़ता है। हाई ब्लड प्रेशर रह सकता है पेशेंट में। ऐसे अगर लक्षण आते हैं या आंखों के नीचे बहुत ज़्यादा स्वेलिंग आती है या कुछ ऐसा फील होता है कि मेरे बॉडी में जो यूरिन की जो फ्रिक्वेंसी है वो उसमें कुछ गड़बड़ है या वो कम ज़्यादा उसकी आदत जो है वो चेंज हुई है यूरिन करने की पेशेंट की, तो ऐसे में बिल्कुल भी उसको हल्के में न लें, आपको किडनी प्रॉब्लम हो सकती है। अपना तुरंत के एफ टी टेस्ट करवाएं और उसके बाद आपको ये इसलिए मैं बता रहा हूँ क्योंकि इंग्लिश मेडिसिन में इसका कोई भी इलाज नहीं है केवल ट्रांसप्लांट के और डायलिसिस के। और डायलिसिस कोई ऐसी कोई इलाज नहीं है, डायलिसिस से पेशेंट और वीक होता है और पेशेंट की किडनी धीरे धीरे और ख़राब होती है। फिर आयुर्वेद का जो एक्सपेक्ट है, जो आयुर्वेद का ट्रीटमेंट है, वो भी पेशेंट जो है उसका भी फ़ायदा नहीं होता जब वो बहुत ज़्यादा डायलिसिस करवा लेता है। तो इसलिए मैं आपको कह रहा हूँ अगर ऐसे सिम्टम्स आएँ तो आप तुरंत ये जांच करवाएं ताकि आपका सही आयुर्वेदिक ट्रीटमेंट जल्द से जल्द हो सके और आप।